डेली, वीकली और मंथली rashifal के साथ साथ Jyotish, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए।
ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल Jyotish आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पे पुनः स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। 28 जून 2022 यानी कि जिस दिन ये वीडियो पब्लिश होगा, भारतीय समय के अनुसार दिन के करीबन साढ़े बारह बजे के आसपास बुध अपना नक्षत्र परिवर्तन कर रहे हैं। क्योंकि इस समय बहुत तेज़ गति से चल रहे हैं तो आ, केवल एक ही हफ्ते में दोबारा नक्षत्र परिवर्तन करेंगे, यानी कि 5 जुलाई को, और इस नक्षत्र में यानी कि मृगशिरा में केवल इतना ही समय व्यतीत करेंगे। मृगशिरा जो नक्षत्र है वो एक मृदु स्वभाव का नक्षत्र है, लेकिन उसके साथ ही एक एग्रेसिव नक्षत्र है। बहुत सारे कारकत्व होते हैं इस नक्षत्र के, लेकिन एक जो बहुत महत्वपूर्ण कारकत्व होता है वह ये कि यह थोड़ा बहुत सहन शक्ति भी देता है। तो जो इस नक्षत्र के कारकत्व हैं उसमें बुध के कारकत्व मिलेंगे और हर जातक के ऊपर थोड़ा बहुत प्रभाव डालेंगे, और इसी के बारे में हम इस rashifal में चर्चा करेंगे। rashifal कहाँ से देखें? अगर आपको अपना लग्न पता है तो इस rashifal को अपने लग्न से देखें। अगर लग्न नहीं पता तो सेकंड बेस्ट ऑप्शन आपकी चंद्र राशि, जन्म राशि होती है। नाम राशि से तभी देखें यदि आपको कंफर्म है कि आपका नाम आपके राशि अनुसार, आपके नक्षत्र अनुसार पड़ा हुआ है। एक छोटा सा उपाय भी अवश्य बताऊंगा जिसके कारण, जिसको करने से आपके लिए ये नक्षत्र परिवर्तन शुभ रहेगा। तो शुरुआत करते हैं बुध के मृगशिरा में प्रवेश के rashifal का मेष के साथ। मेष के लिए जो सबसे सकारात्मक चीज़ मुझे दिख रही है वह ये कि यदि आपको किसी पर्टिकुलर एरिया में असफलता हाथ लग रही थी बहुत समय से, आप प्रयास कर रहे थे, प्रयत्न पूरे कर रहे थे, लेकिन काम नहीं बन रहे थे, तो अचानक से इस एक हफ्ते के समय में उस संदर्भ में आपको कुछ अच्छा प्राप्त हो सकता है। ज़्यादा चांसेस हैं कि ये फाइनेंशियल या प्रोफेशनल फील्ड में आपको कुछ अच्छा प्राप्त होगा। इसके साथ ही ऐसा लग रहा है कि कहीं पे इन्वेस्टमेंट यदि करी हुई थी या कहीं पे पैसा फंसा हुआ था तो उसके संदर्भ में भी आपको कुछ अच्छा प्राप्त हो सकता है और आपकी कम्युनिकेशन भी इस एक हफ्ते में बहुत अच्छी रहेगी। काफ़ी कम्पिटिटिव रहेंगे वह स्टूडेंट्स जो कोई कम्पिटिटिव एग्ज़ाम दे रहे हैं उनके लिए ये हफ्ता बहुत अच्छा रहेगा। और ओवरऑल भी आपकी जो एक कम्पिटिटिव स्पिरिट है वो बाहर आएगी। लड़ेंगे नहीं, झगड़ेंगे नहीं, लेकिन कम्पिटिटिव रहेंगे और हर चीज़ पर अपनी अथॉरिटी कायम करना चाहेंगे, और ये भी बहुत अच्छी चीज़ होती है।
बहुत ही ऊर्जात्मक फील करेंगे। जैसे एक यंग व्यक्ति होता है, टीनेजर होता है जिसके अंदर अत्यंत ऊर्जा होती है, वैसा ही आप फील करने वाले हैं एटलीस्ट आने वाले एक हफ्ते तो। तो बहुत अच्छा दिख रहा है, बहुत सकारात्मक दिख रहा है आपके लिए ये जो नक्षत्र परिवर्तन होने वाला है। अगर मैं सेहत की बात करूं तो आपको रक्त विकार थोड़े बहुत तंग कर सकते हैं। एक नेगेटिव चीज़ जो मुझे दिख रही है कि आपका अपने आस के लोगों से जो आपके बहुत ही क्लोज हैं उनके साथ थोड़ा वाद विवाद हो सकता है, और वो भी छोटी मोटी चीज़ों पर। लेकिन वाद विवाद तो छोटी मोटी चीज़ पर होगा, लेकिन वो बहुत बड़ा आकार ले सकता है, तो इस चीज़ से आपको बचना है। और अदरवाइज़ तो आपके लिए जो नक्षत्र परिवर्तन है बहुत अच्छा दिख रहा है। उपाय है आपको 108 बार गायत्री मंत्र का जाप करना है। अब चलते हैं टॉरस यानी कि वृषभ की तरफ। आपके लिए जो सबसे अच्छी चीज़ होने वाली है, जो सबसे सकारात्मक प्रभाव इस नक्षत्र परिवर्तन का दिख रहा है, वह ये कि भाग्य का बहुत साथ मिलेगा। हो सकता है 28 तारीख से कुछ दिन पहले तक भाग्य के साथ ना मिलने के कारण आपके कई कार्य अटक रहे हों। कई ऐसे कार्य भी जिनमें आप 100% श्योर थे वो भी शायद अटक रहे हों, लेकिन अब उसमें बदलाव आएगा। ये जो एक हफ्ता है जब बुध इस नक्षत्र में रहेंगे यानी कि मृगशिरा में, भाग्य का बहुत साथ मिलने वाला है। और जब भाग्य का साथ मिलता है तो जीवन अपने आप एक गति पकड़ लेता है, एक लय पकड़ लेता है। तो भाग्य के साथ का लाभ उठाइएगा। इसके साथ ही पैसों से कोई जुड़ा मामला जो बहुत तंग कर रहा था, आपको किसी को पैसे देने हैं या आपने किसी से पैसे लेने हैं, दोनों ही चीज़ों में कुछ ना कुछ लाभ हो सकता है। कहीं पे इन्वेस्टमेंट करी हुई थी, वहाँ से भी लाभ मिलता हुआ दिख रहा है। इसके साथ ही काफ़ी क्रिएटिव रहेंगे, स्पेशली वह लोग जो किसी क्रिएटिव फील्ड में काम करते हैं उनके लिए बहुत अच्छा समय है। और स्टूडेंट्स के लिए भी ओवरऑल ये समय बहुत अच्छा दिख रहा है, क्योंकि आपकी बुद्धिमत्ता अपनी चरम सीमा पे रहेगी, रिटेंशन पावर रहेगी और ध्यान भी बहुत हद तक केंद्रित रहेगा। बहुत इंस्पायर्ड रहेंगे आप, काफ़ी लोगों से इंस्पिरेशन लेंगे और काफ़ी मोटिवेटेड रहेंगे, कुछ ना कुछ नया करना चाहेंगे, क्योंकि जैसा मैंने कहा था शुरू में कि भाग्य का साथ मिल रहा है, तो जब चीज़ें अच्छी चलने लग जाती हैं तो एक सकारात्मक ऊर्जा अपने आप व्यक्ति में भर जाती है और उस सकारात्मक ऊर्जा का प्रयोग कर कर अपने लिए कुछ बहुत ही अच्छा कर पाएंगे। जहाँ तक सेहत की बात है, आपको चेस्ट संबंधित कुछ रोग और कफ रोग तंग करेंगे। एक चीज़ जो मुझे थोड़ी सी नकारात्मक लग रही है वह यह है कि हो सकता है इस उत्साह में या फिर जो इतनी सारी अच्छी चीज़ें चल रही होंगी उसमें आप कोई बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी मिस भी कर सकते हैं, क्योंकि शायद ध्यान आपका उन चीज़ों पर ना नहीं जाएगा और कोई बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी आप मिस भी कर देंगे। अदरवाइज़ इस छोटे से पॉइंट को छोड़कर बाकी सारी चीज़ें आपके लिए अच्छी ही दिख रही हैं। इस एक हफ्ते का फ़ायदा उठाइएगा। उपाय है ओम विष्णवे नमः, इस मंत्र का 108 बार जाप करना है।
जेमिनाई यानी कि मिथुन की तरफ आपके लिए जो सबसे सकारात्मक प्रभाव दिख रहा है वह ये होगा कि जो पिछले कुछ दिनों से एक अनिश्चितता का भाव, एक डर का भाव, एक ऐसा भाव चल रहा था मन में कि अपने ऊपर से ही भरोसा हट गया था, उन सब चीज़ों में सुधार होगा, एक सकारात्मकता आएगी जीवन पे, अपने ऊपर भरोसा बढ़ेगा, अपनी एबिलिटीज़ के ऊपर भरोसा बढ़ेगा, अपने स्किल्स के ऊपर भरोसा बढ़ेगा। तो ये बहुत अच्छा दिख रहा है आपके लिए। खर्चे यदि बहुत ज़्यादा हो रहे थे तो उन खर्चों में कंट्रोल होगा और इसके साथ ही आप कुछ अपने बारे में, अपने आसपास के लोगों के बारे में, अपने जीवन के हर एस्पेक्ट के बारे में कुछ ना कुछ नया सीख पाएंगे। ये जो एक हफ्ते का समय है कुछ नया सीखने के लिए है। इसके साथ ही ऐसा लग रहा है कि घर में भी यदि कुछ अशांत सा माहौल चल रहा था, कुछ कड़वे शब्द कहे जा रहे थे, कुछ कटाक्ष भरे शब्द कहे जा रहे थे, उन सब चीज़ों के कारण जो एक अनईजी एटमॉस्फेयर क्रिएट हुआ था उसमें भी अब सुधार होगा, वहाँ भी चीज़ें सकारात्मक तरफ बढ़ती हुई दिख रही हैं। इसके साथ ही आपके अंदर एक कंटेंटमेंट की भावना आ जाएगी और आप जीवन में खुश रहते हुए आगे बढ़ने का प्रयास करेंगे। यूजुअली क्या होता है, लोगों को मिलता तो रहता है लेकिन कंटेंटमेंट की भावना नहीं आती, खुशी नहीं प्राप्त होती। लेकिन इस हफ्ते में इस नक्षत्र परिवर्तन के कारण एक सेटिस्फैक्शन की, एक कंटेंटमेंट की भावना आपके अंदर रहेगी जो आपको बहुत जगह पर मदद अवश्य करेगी। तो अच्छा ही दिख रहा है आपके लिए। एक जो आ, सेहत के पॉइंट ऑफ व्यू से मुझे लग रहा है कि आपको थोड़ा बहुत ब्लड डिसऑर्डर्स तंग कर सकते हैं, अदरवाइज़ वहाँ पे भी सब कुछ ठीक ही है। एक नेगेटिव पॉइंट है कि हो सकता है आपको कहीं से धोखा मिले और वो भी किसी बहुत करीबी व्यक्ति से, तो वह एक चीज़ है जो इस इत, इतने अच्छे समय पर एक छोटा सा दाग छोड़ के जा सकती है। उपाय है गायत्री मंत्र का आपको 108 बार जाप करना। आप चलते हैं कैंसर यानी कि कर्क की तरफ। आपके लिए जो सबसे सकारात्मक प्रभाव रहेगा इस नक्षत्र परिवर्तन का वह ये होगा कि एक बैलेंस आएगा जीवन में। एक जो क्लैरिटी की कमी रह रही थी पिछले कुछ दिनों से जीवन में, वो क्लैरिटी वापस आएगी। माइंड में क्लैरिटी रहेगी, इमोशंस में क्लैरिटी रहेगी, प्रोफेशनली फाइनेंशियली हर चीज़ में एक क्लैरिटी का अनुभव करेंगे, एक बैलेंस आएगा। इसके साथ ही सेहत पर इसका बहुत सकारात्मक प्रभाव दिख रहा है। किसी प्रॉब्लम से जूझ रहे थे हेल्थ वाइज, रिकवर नहीं कर पा रहे थे, इम्यूनिटी कम हो गई थी, दवाई असर नहीं कर रही थी, इन सब चीज़ों में आपको सकारात्मक प्रभाव देखने को मिलेंगे। खर्चे थोड़े कम होंगे, जिसके आप बहुत समय से प्रयास कर रहे थे तो खर्चे भी थोड़े कंट्रोल होते हुए दिख रहे हैं। इसके साथ ही यात्राएं आपको करनी पड़ सकती हैं, जो यात्राएं आपके लिए बहुत शुभ रहेंगी। हो सकता है प्रोफेशनली वो यात्राएं करनी हो, इवन पर्सनल लेवल पर भी यदि आपको यात्रा करते हैं वो भी आपके लिए काफ़ी शुभ रहेगी।
आपको अपने फाइनेंसेस को और इम्प्रूव करने का मौका मिलेगा। हो सकता है कहीं पे इन्वेस्ट कर हुआ था तो उसका अच्छा लाभ मिले। इसके साथ ही अपने इनकम को, इनकम के सोर्सेस को बढ़ाने का मौका मिल सकता है। खैर एक हफ्ते में तो एकदम नहीं बढ़ते यूजुअली, लेकिन कोई बहुत अच्छा आइडिया आपको आ सकता है जिससे आपके जो इनकम के सोर्सेस हैं वो थोड़े बढ़ जाएंगे। तो ये सब बहुत सकारात्मक पॉइंट्स दिख रहे हैं। सेहत की जहाँ तक बात है, स्लीप डिसऑर्डर्स तंग करेंगे। एक नकारात्मक चीज़ मुझे दिख रही है कि अचानक से आपका कोई कार्य अटक जाएगा जिसके बारे में आप तैयार नहीं होंगे। मतलब कि आपको ये लग रहा होगा कि हाँ ये काम तो हो ही गया, और वो शायद अचानक से अटक जाएगा और वो आपको थोड़ा सा पीड़ा अवश्य देगा। उपाय है विष्णु जी का जो मंत्र है शांताकारम भुजंग शयनम, इस मंत्र का आपको 108 बार जाप करना है। अब चलते हैं सिंह यानी कि लियो की तरफ। आपके लिए जो सबसे सकारात्मक प्रभाव इस नक्षत्र परिवर्तन का होगा वह होगा इच्छा पूर्ति का। कोई ना कोई आपकी इच्छा अवश्य इस नक्षत्र परिवर्तन के कारण अचानक से पूरी होगी और वह ना केवल आपको खुश करेगी बल्कि आपकी कई कष्ट भी दूर कर सकती है। तो ये एक सबसे सकारात्मक चीज़ मुझे दिख रही है। पैसों के मामले को लेकर बहुत सीरियस हो जाएंगे, अपने पैसे को लेकर सीरियस हो जाएंगे और हो सकता है कहीं पे अच्छा इन्वेस्ट करें और फाइनेंशियल मैटर्स में भी आपको कई जगह से लाभ होते हुए दिख रहे हैं। इसके साथ ही आप अपने धन को दान के रूप में भी प्रयोग करेंगे। वैसे भी जो सिंह लग्न या राशि के जातक होते हैं ये दान पुण्य करने वाले होते हैं, तो हो सकता है किसी जगह पर बहुत समय से आपका दान करने का मन हो लेकिन व्यवस्था नहीं हो पा रही थी, तो वो चीज़ भी आप इस एक हफ्ते के समय में कर सकते हैं, क्योंकि हो सकता है कहीं से अचानक से धन आ जाए और आपकी वो इच्छा पूरी हो जाए। प्रोफेशनली भी ये एक हफ्ता बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है, क्योंकि इसमें कोई बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी आ सकती है, पैसा भी बढ़ सकता है और यदि जॉब स्विच के बारे में सोच रहे थे तो उसके संबंध में भी कुछ अच्छा आपको प्राप्त हो सकता है। प्रोफेशनली मुझे लग रहा है ये एक हफ्ता आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। बहुत सारे चेंजेस आ सकते हैं, सकारात्मक चेंजेस आ सकते हैं। जैसा मैंने कहा सैलरी तो बढ़ेगी ही, इसके साथ ही कोई अच्छी पोजीशन भी आपको प्राप्त हो सकती है। यदि ऑलरेडी इस संदर्भ में कुछ चल रहा था कि हाँ आपके प्रमोशन की बात चल रही थी, आपके कानों तक वो बात पहुंची थी, तो हो सकता है उसके बारे में कुछ बहुत अच्छा डिसीजन आपकी मैनेजमेंट ले ले। ये सब बहुत अच्छा दिख रहा है आपके लिए। जहाँ तक रोग की बात है, नसों के रोग थोड़े बहुत तंग करेंगे। एक नकारात्मक चीज़ मुझे दिख रही है वह ये कि कोई बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी आपके आंखों के आगे से निकल कर चली जाएगी, लेकिन आप उसको उपयोग नहीं कर पाएंगे, उसका उपयोग नहीं कर पाएंगे और वो आपको काफ़ी दुख देने वाली है।
तो वैसे तो सकारात्मक ही दिख रहा है ये नक्षत्र परिवर्तन जो रहेगा। उपाय ये करना है कि आपको गायत्री मंत्र का 108 बार जाप करना है। हैं कन्या यानी कि वर्गों की तरफ। आपके लिए जो ये नक्षत्र परिवर्तन होगा बुध का मृगशिरा में प्रवेश, ये बहुत अच्छा दिख रहा है क्योंकि एक कॉन्फिडेंस आ जाएगा आपके अंदर, एक साहस आ जाएगा, अपने ऊपर विश्वास बढ़ जाएगा और वह आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण और लाभकारी हो सकता है। यात्राएं करनी पड़ सकती है आपको इस एक हफ्ते में अचानक से। इसके साथ ही कार्य क्षेत्र में यदि कोई दुविधा चल रही थी, कोई प्रॉब्लम चल रही थी, उसका निवारण हो सकता है और एक कार्य क्षेत्र में भी एक क्लैरिटी, सेंस ऑफ क्लैरिटी आपके मस्तिष्क में आ जाएगी। बहुत अच्छा दिख रहा है ये नक्षत्र परिवर्तन आपके लिए और आप अपने आप को प्रायोरिटी देना शुरू कर देंगे। हो सकता है इससे पहले आप बाकी कई लोगों को बहुत महत्व दे रहे थे और अपने ऊपर ध्यान नहीं दे रहे थे। इस नक्षत्र परिवर्तन के बाद ये जो एक हफ्ता रहेगा इसमें आप अपने ऊपर काफ़ी ध्यान देना शुरू कर देंगे। आपका कई लोगों से संबंध सुधर सकता है, स्पेशली अपने घर के बड़ों से, और अगर प्रोफेशनली बात करूं तो आपका अपने मैनेजमेंट से, अपने सीनियर से भी संबंध सुधर सकता है। और इसके साथ ही इस पूरे एक हफ्ते में भाग्य का भी साथ आपको कई जगह मिलने वाला है। तो ये पूरा ही हफ्ता आपके लिए सकारात्मक दिख रहा है, इसका उपयोग कीजिएगा क्योंकि इतना सकारात्मकता यदि कोई नक्षत्र परिवर्तन दिखाता है मतलब कि कई काम आपके उसमें बन सकते हैं। तो प्रयास आपके हाथ में है। सेहत की बात करूं तो स्किन डिसऑर्डर्स थोड़ा बहुत तंग कर सकते हैं। जहां तक एक नकारात्मक पॉइंट मुझे दिख रहा है वह ये होगा कि कहीं-कहीं पर धैर्य एकदम लूज कर जाएंगे और उसके कारण कोई बना बनाया काम भी आपका बिगड़ सकता है। उपाय ये है कि आपको ओम विष्णवे नमः इस मंत्र का 108 बार जाप करना है। अब चलते हैं तुला यानी कि लिब्रा की तरफ। आपके लिए ये जो नक्षत्र परिवर्तन रहेगा बुध का, ये सबसे अच्छी चीज़ जो आपके लिए करेगा वह ये होगा कि आप अपने ऊपर ध्यान देना शुरू कर देंगे। आप सच बोलेंगे जो कुछ लोगों को कड़वा अवश्य लगेगा, लेकिन कभी-कभी सच बोलना भी बहुत इम्पोर्टेंट हो जाता है। हम अक्सर डरते हैं अपनों के समक्ष अपने पॉइंट ऑफ व्यू रखने से कभी-कभी, क्योंकि हमें लगता है कि वो चीज़ कहीं हर्ट ना हो जाए। लेकिन इस समय शायद ऐसा कुछ होगा कि आपको पॉइंट ऑफ व्यू रखने पड़ेंगे, लेकिन उसका नकारात्मक प्रभाव नहीं होगा। कई चीज़ें जो अनक्लियर चल रही थी वो क्लियर हो जाएंगी और आप अपने लिए कुछ स्पेशल करना चाहेंगे और कर भी पाएंगे। भाग्य का अचानक से कहीं पे साथ मिल सकता है। इसके साथ ही जो चीज़ें आपको रोक रही थी, जहाँ पर भाग्य का साथ आपको रोक रहा था आगे बढ़ने से, उस चीज़ में भी अब सुधार होगा और भाग्य खुद आपको बंधनों से खोलेगा। ये बहुत अच्छी चीज़ दिख रही है। व्यर्थ की चिंताओं से थोड़ा दूर रहेंगे और हर चीज़ को कंट्रोल नहीं करना चाहेंगे और ये भी एक सकारात्मक प्रभाव रहेगा। इसके साथ ही आपसे ये भी कहूँगा कि आप यदि पैसे के संबंध में कुछ परेशानी से गुजर रहे थे, कहीं कुछ पैसे चाहिए थे, पैसे की ज़रूरत थी, लेकिन वो पैसा नहीं अरेंज हो पा रहा था, अचानक से वो पैसा हो सकता है इस एक हफ्ते में कहीं ना कहीं से अरेंज हो जाए, तो ये भी बहुत अच्छी चीज़ दिख रही है। ओवरऑल आपके लिए नक्षत्र परिवर्तन अच्छा है, इसका फ़ायदा उठाइएगा। जहाँ तक सेहत की बात है, नसों के रोग थोड़े बहुत तंग कर सकते हैं। एक नकारात्मक चीज़ है कि आप जल्दबाजी में बहुत रहेंगे और उस जल्दबाजी के कारण आपके लिए इस नक्षत्र परिवर्तन के जितने अच्छे प्रभाव हो सकते थे उसमें थोड़ी बहुत कमी आ सकती है। आपके लिए उपाय ये रहेगा कि आपको गायत्री मंत्र का 108 बार जाप करना है। आप चलते हैं स्कॉर्पियो यानी कि वृश्चिक की तरफ। आपके लिए इस नक्षत्र परिवर्तन का सबसे अच्छा प्रभाव होगा कि आपके अंदर बहुत श्योरिटी आ जाएगी, बहुत कॉन्फिडेंस आ जाएगा। जो डिसीजन नहीं ले पा रहे थे बहुत समय से, वो डिसीजन आप इस हफ्ते में ले सकते हैं, क्योंकि एक sense of security, sense of surety आपके अंदर रहेगी और उसको आगे लेकर जाएंगे और उसके कारण कुछ अच्छा अपने लिए हासिल कर पाएंगे। ये सबसे सकारात्मक प्रभाव मुझे दिख रहा है। इसके साथ ही यदि कहीं से कुछ नकारात्मक आपको प्राप्त हुआ था, मैं पर्सनल लाइफ की बात कर रहा हूँ, किसी ने धोखा दिया था, किसी के साथ संबंधों में दरार आई थी, तो इन सब चीज़ों से या तो उबर जाएंगे या आप एफर्ट लेंगे इन चीज़ों को ठीक करने का, और दोनों ही चीज़ों में कामयाबी आपको मिलेगी। या तो आप उसको पूरा इग्नोर करके आगे बढ़ जाएंगे, या फिर जिनके साथ भी आपके कुछ मतभेद मनभेद हुए थे, आप कोशिश करेंगे कि चीज़ें ठीक हो जाएं, सॉर्ट आउट हो जाएं। तो ये भी आपके लिए बहुत अच्छी चीज़ दिख रही है। बिजनेस के लिए बहुत अच्छा समय रहेगा। इसके साथ ही यदि आप कुछ नया करना चाह रहे थे और उसका रास्ता आपको नहीं प्राप्त हो रहा था, आपको समझ नहीं आ रहा, आपको ये तो पता है कि क्या करना है, लेकिन ये नहीं पता चल रहा वो करना कैसे है, वो रास्ता नहीं क्लियर हो रहा था, तो इस संबंध में भी एक क्लैरिटी आ जाएगी और आप अपने पथ पर आगे बढ़ पाएंगे। अगर जैसे मैंने अभी शुरू में कहा था बिजनेस करते हैं तो आपको कुछ बहुत ही अच्छा इस एक हफ्ते में प्राप्त हो सकता है। और जो लोग जॉब भी करते हैं कॉरपोरेट सेक्टर में स्पेशली, उनके लिए भी ये एक हफ्ता बहुत महत्वपूर्ण और बहुत लाभकारी होने वाला है। ओवरऑल बहुत अच्छा समय रहेगा, भाग्य का भी साथ मिलेगा। एक जो नकारात्मक चीज़ मुझे दिख रही है वो ये कि कभी-कभी एम्बिशन का कमी होगा, एम्बिशन की कमी होगी, कभी-कभी उत्साह की भी कमी हो जाएगी और उसके कारण कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी आपके हाथ से निकल सकती है। जहाँ तक सेहत की बात है, आपको एसिडिटी की प्रॉब्लम तंग करेगी। उपाय है गायत्री मंत्र का 108 बार जाप करना। अब चलते हैं सेजिटेरियस यानी कि धनु की तरफ। आपके लिए जो सबसे सकारात्मक पॉइंट रहेगा इस नक्षत्र परिवर्तन का बुध के, वो ये होगा कि आपके अंदर उन बातों को लोगों के सामने रखने की हिम्मत आ जाएगी जो अपने तक दबा कर बैठे हुए थे। अपने पॉइंट ऑफ व्यूज़ एक्सप्रेस कर पाएंगे, ना केवल एक्सप्रेस करेंगे, उनके साथ स्टैंड भी लेंगे। कॉन्फिडेंस झलकेगा आपकी हर चीज़ में, ये बहुत अच्छा दिख रहा है आपके लिए। इसके साथ ही करियर और बिजनेस के लिए ये पूरा एक हफ्ता बहुत अच्छा है। करियर में जहाँ पर अटक रहे थे, जॉब में, जॉब की बात कर रहा हूँ, जहाँ पर अटक रहे थे, जहाँ पर आप पर प्रेशर क्रिएट किया जा रहा था, जहाँ पर आपको तंग किया जा रहा था, यदि ऐसा सब चल रहा था आपके कलीग्स द्वारा, मैनेजमेंट द्वारा, तो उन सब चीज़ों को सॉल्व करते हुए, अपने हर चैलेंज को सॉल्व करते हुए आगे बढ़ पाएंगे और कुछ अच्छा ही हासिल करेंगे। और बिज़नेस के लिए भी बहुत अच्छा समय है। बिज़नेस में भी कुछ बहुत अच्छा आप इस एक हफ्ते में प्राप्त कर पाएंगे। फ्यूचर को लेकर बहुत ऑप्टिमिस्टिक रहेंगे, उत्साह रहेगा आपके अंदर फ्यूचर को लेकर, और अपने रास्ते में आने वाली हर रुकावट को इस हफ्ते आप बहुत आराम से सॉल्व कर लेंगे। थोड़ा गुस्सा ज़्यादा रहेगा, लेकिन हर चीज़ पर आपका कंट्रोल बहुत ही अच्छे लेवल का रहने वाला है। तो ये जो नक्षत्र परिवर्तन है अच्छा प्रभाव देगा आपके लिए। जहाँ तक सेहत की बात है, गले से संबंधित रोग तंग करेंगे। एक नकारात्मक पॉइंट जो आपके लिए मुझे दिख रहा है वह ये कि कभी-कभी अपने आप को बहुत अक-, अकेला पाएंगे, तन्हा पाएंगे। आपको लगेगा कि आपको कोई समझ नहीं रहा, और वो जो भाव है वो थोड़ा सा आपको तंग कर सकता है। आपके लिए उपाय है कि आपको गायत्री मंत्र का 108 बार जाप करना है। चलते हैं कैप्रिकॉन यानी कि मकर की तरफ। आपके लिए जो सबसे सकारात्मक प्रभाव रहेगा इस नक्षत्र परिवर्तन का वह ये होगा कि बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ आपके पास आएंगी, पर्सनल लाइफ, प्रोफेशनल लाइफ दोनों में ही, और उन अपॉर्चुनिटीज़ का आप लाभ भी उठा पाएंगे। पैसे के संदर्भ में, पैसे के संबंध में कुछ ना कुछ सकारात्मक इस एक हफ्ते के समय में हो सकता है। आप काफ़ी काम रहेंगे, यानी कि काफ़ी शांत रहेंगे, और उस शांति के साथ, उस कामनेस के साथ कोई बड़े निर्णय ले पाएंगे और बहुत अच्छी तरह से ले पाएंगे। छोटी मोटी चीज़ें आपको विचलित नहीं करेंगी, व्यर्थ की चिंताओं से दूर रहने का प्रयास करेंगे और उसमें सफलता भी मिलेगी। ऐसा लग रहा है कि थोड़ा रिलैक्स्ड आपका माइंड रहेगा और उसके कारण हर चीज़ में स्टेबिलिटी आ सकती है, वो पैसे की बात हो, करियर की बात हो, पर्सनल लाइफ की बात हो। तो ये बहुत अच्छी चीज़ दिख रही है। इसके साथ ही कुछ अध्यात्म की तरफ भी आपका जो नज़रिया है वो बदलेगा और थोड़े से धार्मिक, थोड़े से आध्यात्मिक हो सकते हैं और कुछ इन दोनों ही संबंधों में कुछ नया जानने का प्रयास करेंगे। हो सकता है कोई नई बुक पढ़ें, कोई शास्त्रीय ज्ञान लेने का प्रयास करें और उसमें सफलता भी मिलेगी। अपने ऊपर बहुत विश्वास बढ़ जाएगा और जब व्यक्ति रिलैक्स रहता है तो वैसे भी अपने ऊपर एक जो कॉन्फिडेंस है वो बढ़ ही जाता है। इसके साथ ही यदि आप शेयर मार्केट से जुड़ा कुछ काम करते हैं तो भी आपको इस एक हफ्ते में काफ़ी लाभ हो सकता है। तो ओवरऑल तो बहुत अच्छा है, लव लाइफ के लिए भी अच्छा ही दिख रहा है, सकारात्मक रहेगा नक्षत्र परिवर्तन। जहाँ तक सेहत की बात है, हार्मोनल डिसऑर्डर्स थोड़ा बहुत तंग करेंगे। एक चीज़ जो थोड़ी सी नकारात्मक मुझे दिख रही है वह ये है कि आपको कहीं से धोखा मिल सकता है किसी नज़दीकी व्यक्ति से, तो इस चीज़ का ध्यान आपको बहुत रखना है, स्पेशली पैसे के मामले में ये हो सकता है। आपके लिए उपाय है कि आपको ओम विष्णवे नमः इस मंत्र का 108 बार जाप करना है। आप चलते हैं कुंभ यानी कि एक्वेरियस की तरफ। आपके लिए जो नक्षत्र परिवर्तन होगा बुध का, ये सकारात्मक रहेगा। इमोशनल तौर पर काफ़ी स्ट्रांग फील करेंगे, कुछ बड़े इमोशनल निर्णय, कुछ बड़े पर्सनल निर्णय ले पाएंगे पर्सनल लाइफ से जुड़े, और एक स्थिरता आती हुई दिख रही है आपके जीवन में इस नक्षत्र परिवर्तन के कारण। माइंड में क्लैरिटी रहेगी। जो फाइनेंशियल डिसीजंस भी लेने में दिक्कत आ रही थी वो भी आप इस समय में ले पाएंगे, क्योंकि हर तरफ से क्लैरिटी, स्टेबिलिटी आपके जीवन में आती हुई दिख रही है इस नक्षत्र परिवर्तन के कारण। इसके साथ ही जो लोग आपको नेगेटिवली इन्फ्लुएंस कर रहे थे, जो आपके जीवन में अनिश्चितता भर रहे थे, या तो आप उनसे दूर हो जाएंगे या उनको इग्नोर करना सीख लेंगे। कुछ अपनी बुरी आदतें भी छोड़ने के लिए ये जो एक हफ्ते का समय है बहुत अच्छा है, तो इस नक्षत्र परिवर्तन का आप लाभ उठाइएगा। आपके पर्सनल लाइफ में, आपके घर में जो भी प्रॉब्लम चल रही थी उनमें से majority of the problem solve हो सकती हैं। यदि आप थोड़ा सा भी प्रयास करेंगे इस एक हफ्ते में, आपके घर के कई इश्यूज बहुत आराम से सॉल्व हो जाएंगे। आपकी इमोशनल हेल्थ के लिए ये एक हफ्ता बहुत अच्छा है। यदि कुछ प्रॉब्लम आ रही थी उसके साथ, मेंटल हेल्थ, इमोशनल हेल्थ के साथ, तो बहुत हद तक उन चीज़ों में सुधार आएगा और आप प्रयत्न भी करेंगे कि अपनी मेंटल हेल्थ पर भी फोकस करें। अच्छा दिख रहा है ये हफ्ता। सेहत की जहाँ तक बात है, आपको पेट संबंधित रोग तंग करेंगे। एक नेगेटिव चीज़ मुझे दिख रही है वह ये होगी कि कुछ चीज़ों के डिटेल्स में जाए बिना आप कुछ काम स्टार्ट कर देंगे और वो आपको थोड़ा नेगेटिव इफेक्ट दे सकता है। मैं यही कहूँगा कि कोई बड़ा काम यदि स्टार्ट करने के बारे में सोच रहे हैं तो थोड़ा इस हफ्ते को निकल निकल जाने दीजिए, उसके बाद वो काम को स्टार्ट कर सकते हैं। उपाय है आपका कि आपको ओम विष्णवे नमः इस मंत्र का 108 बार जाप करना है। अब चलते हैं पाइसेस यानी कि मीन की तरफ। आपके लिए जो सबसे सकारात्मक प्रभाव रहेगा इस नक्षत्र परिवर्तन का, वह ये होगा कि आप पुरानी गलतियों से सीख कर आगे बढ़ेंगे। पुरानी गलतियां दोहराएंगे नहीं, उनसे कुछ सीख कर इस पूरे हफ्ते में अच्छे निर्णय ले पाएंगे और आगे बढ़ पाएंगे। कंपैरिजन्स करेंगे अपनी पुरानी गलतियों से, पुरानी गलतियों का कि कहाँ पे गलत गए थे, स्टडी करेंगे और कुछ सकारात्मक हासिल कर पाएंगे। आपके आइडियाज़ को नई डायरेक्शन मिलेगी, माइंड में क्लैरिटी रहेगी, थॉट प्रोसेस में क्लैरिटी रहेगी, कम्युनिकेशन में क्लैरिटी रहेगी।
आपका विश्वास लोगों के प्रति बढ़ेगा और लोगों का विश्वास आपके प्रति बढ़ेगा। कुछ ऐसा काम करते हैं जिसमें पब्लिक डीलिंग होती है, पब्लिक से जुड़ा काम करते हैं, तो लोगों का आपके ऊपर विश्वास बहुत बढ़ जाएगा और दूसरी तरफ से भी यानी कि आपका भी कई लोगों पर विश्वास बढ़ेगा। जो ट्रस्ट डेफिसिट यदि आ गया था तो उसमें कमी आएगी और बहुत सकारात्मक ऊर्जा रहेगी आपके अंदर अपने गोल्स को अचीव करने के लिए, अपने एम्बिशन को अचीव करने के लिए, अपने ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करने के लिए। तो बहुत अच्छा दिख रहा है ये जो नक्षत्र परिवर्तन है आपका। आगे बढ़ेंगे और सकारात्मक और ऊर्जात्मक रहेंगे। जहाँ तक सेहत की बात है, गले के रोग और स्किन डिसऑर्डर्स तंग कर सकते हैं, पेट से संबंधित रोग भी तंग करेंगे। एक नकारात्मक चीज़ दिख रही है कि बहुत कुछ करना चाहेंगे, मल्टीपल टास्किंग करेंगे और वहाँ पर चीज़ों को ढंग से हैंडल नहीं कर पाएंगे। उपाय है आपको शांताकारम भुजंग शयनम, जो विष्णु जी का ये मंत्र है, इसका 108 बार जाप करना है। तो ये था बुध के नक्षत्र परिवर्तन पर मेरा एक विश्लेषण। चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः।